बिहार में खतरनाक कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से अपने पांव पसारता जा रहा है।...प्रदेश के कई जिले इसकी जद में आ गए हैं।...ऐसे में संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है।...लेकिन इन सब के बीच सरकार की लाख बंदिशों के बावजूद कोरोना संक्रमण पर आस्था भारी दिख रही है।...आज सावन महीने का पहला सोमवार है।...इसी के मद्देनजर बेगूसराय के सिमरिया,झमटिया समेत कई गंगा घाटों पर श्रद्धालुओं की भीड़ लगी हुई है।...सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाते हुए श्रद्धालु गंगा स्नान करते और भगवान भोलेनाथ को जलार्पण करते दिखे। कोरोना के बढ़ते संक्रमण के देखते हुए सभी जगह मंदिर प्रशासन की तरफ से मंदिर के कपाट बंद कर दिए गए हैं। फिर भी लोग गंगा स्नान के बाद बाहर से ही जल अर्पण कर रहे हैं। स्थानीय लोगों की माने तो बाकी सालों के मुकाबले इस साल काफी कम श्रद्धालु पहुंचे हैं। लोगों के मन में ये विश्वास है कि सावन में भोलेनाथ की पूजा अर्चना करने से कोरोना भाग जाएगा।
बहुत कम लोग हैं। पहले यहाँ पर इतना भीड़ लगती थी, जगह नहीं बचता था। यहाँ लाखों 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 लोग स्नान करते थे, परंतु अभी कोविड नाइन्टीन कोरोना के चलते बहुत कम लोग आ रहे हैं। सरकार ने लॉकडाउन लगाई, फिर भी आस्था बीमारी पर भारी है। फिर भी लोग आ रहे हैं, जल चढ़ा रहे हैं, दान पुण्य कर रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं। परंतु महज यहाँ जो है मन में विश्वास है कि पूजा अर्चना से मेरा आस्था ये कोरोना भाग जाएगा, इसीलिए माता बहन जितने भी श्रद्धालु हैं आते हैं, पूजा अर्चना कर रहे हैं। ये तो फिलहाल अभी बंद है और बाहर से ही लोग पूजा अर्चना कर रहे हैं। पूजा अर्चना में कमी नहीं है, श्रद्धा में विश्वास बना हुआ है।
बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रसिद्ध मंदिरों को बंद कर दिया गया है। ऐसा पहली बार होगा कि सावन महीने में बाबा भोलेनाथ का न अभिषेक होगा और न ही घंटे घंटियालों की आवाज सुनाई देगी, न ही कांवड़ यात्रा और न ही ओम नमः शिवाय बम बम भोले के जयकारे सुनाई देंगे। सावन के पहले सोमवार को लेकर बक्सर जिला प्रशासन भी अलर्ट मोड पर है। इस बार सावन में भक्ति के रंग में रंगे नजर आने वाले घाटों की रंगत काफी फीकी रहेगी। रामरेखा घाट को श्रद्धालुओं के लिए पूरी तरह सील कर दिया गया। वहीं बाबा बरमेश्वर नाथ मंदिर को भी बंद कर दिया गया है।
श्रावणी मेला को लेके जो दिशा निर्देश है, आप लोग जो धार्मिक न्यास जो परिषद उसका पत्र आप देखे होंगे। और यहाँ पे भी जो चूँकि ब्रह्मपुर हम लोगों का एक क्षेत्र है, वहाँ पे अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर से एक बैठक कराई गई थी और सर्वसम्मति से उन लोगों ने निर्णय लिया है कि वहाँ पे मंदिर इस अवधि में बंद रहेंगे। और आप लोगों के माध्यम से भी हम लोग ये कहना चाहेंगे कि जहाँ से भी जल उठता है या कुछ लोग हैं जो जाने के प्रयास करेंगे तो आप लोगों के माध्यम से लोगों को पता चले कि इसमें घर में पूजा करें, उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है। और ये एक साल है और एक साल संयम अगर व्रत लेंगे तो वो समाज के लिए अच्छा होगा और पूरा देश के लिए अच्छा होगा।
हिंदू धर्म में Sawan Somwar का विशेष महत्व है। इसमें शिव पार्वती की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। धर्म ग्रंथ के अनुसार सावन का महीना भगवान शिव की आराधना का महीना होता है। इस दौरान बारिश ज्यादा होती है। कोरोना महामारी के चलते इस बार मंदिरों में एंट्री बंद रखी गई है। पंजाब केसरी टीवी के लिए बेगूसराय से संतोष और बक्सर से संजय की रिपोर्ट।